कांग्रेस उम्मीदवार अर्चना शर्मा मतदान के अगले दिन यानी कि आज पूरी तरह से रिलैक्स मोड में है। जीत का दावा करते हुए अर्चना शर्मा का कहना है कि पिछली बार जब उन्होंने चुनाव लड़ा तब और आज की परिस्थितियों में काफी अंतर है। जनता ने इस बार उन्हें दिल खोलकर सपोर्ट किया है। अर्चना शर्मा से खास बातचीत की संवाददाता अभिषेक श्रीवास्तव ने।
कल मतदान का दिन बीत चुका है। आज प्रत्याशी जो हैं आराम के मूड में हैं, लेकिन अपनी जीत को लेकर आशंकित है। जीतेंगे या हारेंगे ये फैसला होगा 11 दिसंबर को। हमारे साथ है मालवीय नगर क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी अर्चना शर्मा। इनसे जानते हैं कि जो मतदान हुआ है उसके आधार पर अपनी जीत का वो किस तरह से आकलन करती हैं।
देखिए, मतदान से ज़्यादा जो समर्थन मिल रहा था चुनाव प्रचार के दौरान वो हमें आशान्वित कर रहा है, क्योंकि पिछली बार मैंने चुनाव लड़ा, किसी प्रकार का कोई समर्थन या सहयोग जनता का यूँ कह सकते उत्साह नहीं था उनमें। लेकिन इस बार हमारी मीटिंग्स का जो रिकॉर्ड टूटा उससे ऐसा लगता है कि जनता में खुद में एक भावना थी कि इस बार परिवर्तन कर देना चाहिए। और फिर जो मेरे सामने चुनाव लड़ रहे थे, हालाँकि मेरी प्रवृत्ति ने किसी की बुराई से अपनी अच्छा हासिल करना, लेकिन उनकी छवि भी खराब हुई और जनता जनता की अनदेखी भी चरम पर की। उनको बहुत बड़ा जनादेश जनता ने दिया था, लेकिन भ्रष्टाचार अपराध को संस्थागत किया। और जहाँ तक मुझे जानकारी, हालाँकि मैं अपना चुनाव प्रचार कर रही थी, अपने संघर्ष में संलग्न थी, लेकिन उनके साथ जिस तरह का माहौल था और जनता उनके वो स्वीकार नहीं करना चाहती थी, उनकी मीटिंग्स भी नहीं हो रही थी और उन्हें अंतिम दो दिन उन्होंने जिस प्रकार से धनबल और बाहुबल का प्रयोग करने का प्रयास किया, तो मुझे पूरी संभावना प्रतीत हो रही है कि ये चुनाव जनता मुझे जिताना चाहती है और मेरा चुनाव वैसे भी जनता लड़ रही थी।
मैम, आपने कहा धनबल और बाहुबल, तो क्या ये माने कि अगर मान लो बाई चांस अगर आपको नहीं जीत पाती तो आप फिर ये कहेंगे कि धनबल और बाहुबल की जीत हुई?
देखिए, मैं कोई आरोप नहीं लगा रही, लेकिन प्रत्यक्ष दिख रहा था और इसमें कोई संदेह नहीं कि उन्होंने जिस प्रकार का भ्रष्टाचार किया उसके कारण उनको टिकट लाने में भी सुविधा रही। उनका टिकट कटने की संभावना पूरी हो गई थी और जिस तरह की स्थितियाँ थी उन्होंने समाज का दबाव बनाने का प्रपंच रचा और उनके ही लोग कह रहे थे कि करोड़ों रुपए देकर वो टिकट लाएँ।
मैम, आप अपने लिए क्या प्लस मानती हैं कि आपको जनता ने क्यों जिताया होगा या जनता ने आपके समर्थन में वोट क्यों डाला होगा?
देखिए, इसके कई कारक होते हैं। खाली उनकी बुराई है इसलिए मुझे स्वीकार करें ऐसे मैं नहीं मानती। उनका रिजेक्शन निश्चित रूप से दिख रहा था, पर उनका रिजेक्शन मेरा सिलेक्शन है ऐसा भी नहीं है। जनता विश्वास करती है तब किसी के प्रति आकर्षण होता है या उसके प्रति आस्था होती है।
मालवीय नगर से कांग्रेस प्रत्याशी अर्चना शर्मा का कहना है कि आकलन लगाना कठिन जरूर है, लेकिन वो अपनी जीत को लेकर आश्वस्त हैं। वो जहां अपने प्रतिद्वंदी के रिजेक्शन एक आधार मानती है, उससे बढ़कर वो ये भी मानती है कि वो पाँच साल क्षेत्र में सक्रिय रही है, इसका भी जनता उन्हें पूरा समर्थन देगी। कैमरा पर्सन धर्मेंद्र के साथ Abhishek Srivastava, first India news, Jaipur.